अच्छा जी इसलाम लेकुम आज के टिट्योरियल में हम लोगों ने शीखना है कि how we can parse the argument to a bash script ठीक है यह basically एक ऐसी value होती है जो कि हम parse करते हैं किसी भी program को as a subroutine या फिर score function के तौर पर ठीक है arguments होते क्या है arguments जो है ना are stored by default in an array ठीक है तो जब भी हम arguments की बात करेंगे तो हमारे पास दो options होती है या तो हम उसको array में store कर सकते हैं हम उनको as it is भी store कर सकते हैं मैं आपको दोनों तरीके से करके दिखाऊंगी अच्छे तरीके से होते हैं different type के जो variables होते हैं उनको support कर सकते हैं like वो जो है hold कर सकते है multiple values ठीक है अब basically होता है के array के अंदर हम group कर देते हैं set of variables को यानि कि हमारे पास array के अंदर एक से ज़्यादा variable store हो जाते हैं उनको group के form में variables को हम store कर सकते हैं हम अच्छे के new variable हम create करें हम क्या करते हैं कि single array variable को store कर लेते हैं ठीक है create कर लेते हैं जो कि तमाम दूसरे variables को store कर लेते हैं चले हम देखते हैं कि basically ये variables किस तरह से create किया जाते हैं और किस तरह से उनको store किया जाते है और किस तरह से pass किया जाते है script के अंदर किसी भी script के साथ मैं कोई भी argument pass कर सकती हूँ like I want to send some name to script so for example I want to send some three names कोई भी three names मैं जो है script को चाती हूँ कि मेरा जो मैं script जो write करूँगी उसको मैं pass करूँ as an argument तो इसके लिए मैं क्या करूँगी सबसे पहले मैं यहां पर देखे मैं इस चेल script start किया और फिर मैंने जो है directory को change करके desktop पे लेकिया यहां पर मैं आप script start कर चुकी हूँ इको से क्या कर रही हूँ कि मैं यहां पर तीन मैंने तो इसमें basically होगा क्या कि हम सबसे पहले इको से start करेंगे और जो first argument मैं pass करूँगी ना वो dollar one variable में save हो जाएगा या उसमें store हो जाएगा फिर जो second argument में pass करूँगी वो dollar two में store हो जाएगा फिर जो third argument में pass करूंगी वो dollar three में store हो जागा इस तरह से हम arguments को pass भी करते हैं और साथ में store होते जाते हैं variables के अंदर बेसिकलिए echo के बाद ये dollar one जो है मैं variable create करूं dollar one, dollar two, dollar three ये three variables मैंने create किये अच्छा इस तरह से तो सिर्फ arguments pass हो जाएंगे अब अगर हम चाते हैं के साथ में जो arguments हमने pass की हैं वो print भी हो तो फिर मैं क्या करूंगी यहां पर greater than का sign लगाँगी और उसको मैं single quote में लिखूंगी और फिर मैं यहां पर echo लिखूंगी और फिर वो echo क्या करेगा के dollar one, dollar two, dollar three variable के अंदर जो भी value store है उसको प्रिंट कराके देदेगा ठीक है इसके बाद मैं जैसे ही program को run करूंगी साथ में मैं तीन names लिख रही है तीन names तो इस तरीके से जैसे हम इसको run करते हैं तो जो argument pass मैंने किये थे वो सारे print होके मिझे नीचे यहां देखें output में नजर आ जाएंगे यह मैंने यहां पर जब इस program को run की है तो यह मैं पस नीचे argument शो भी हो रहे हैं जो मेरे dollar one, dollar two, dollar three variable के अंदर store हुए थे इस तरीके से हम arguments pass करते हैं और साथ में इनको print भी करा सकते हैं इसी तरह अगर मैं एक और variable create कर दूँ dollar zero के नाम से तो dollar zero में कौन सा argument store होगा यह जो file का नाम है script की file का नाम hello.sh यह dollar zero variable के अंदर यह argument store हो जाएगा और इसको जब मैं print कराऊंगी तो यह देखें मेरे पास पहले यह hello.sh नहीं लिखा वा रहा था लेकिन जैसी में इसको dollar zero मेंने एक new variable create किया है और new argument पास किया है तो जो इसमें जो argument पास होगा वो basically hello.sh का यह नहीं के file का नाम है वो इसको assign हो जाएगा फिर इसके बाद dollar one में जो first value है या first name में लिखोंगी वो इस variable में store होगा फिर dollar two में second name और dollar three में third name इसको इंदर store होगा यह देखें आप देख सकते हैं यहाँ पर hello.sh को मैंने highlight करके दिखाया कि यह dollar zero के अंदर यह argument पास हो जाएगा और यह value इसकी store होगी इस variable के अंदर dollar zero तो इस तरीके से हम लोग जो है argument को पास करते हैं और साथ में उसको print भी करा सकते हैं देख सकते हैं कि कौन से variable में कौन सी value store हो रही है ताके हमें पता चल सके अच्छा इसके बाद दूसरा तरीका भी होता है कि हम लोग variable इसी तरह हम लोग independently भी create कर सकते हैं दूसरा तरीका यह होता है कि हम array के अंदर store करें फीक है? तो यहां पर मैंने array declare की है, इसके लिए मैंने arguments का variable यह is equal to dollar at the rate. Dollar at the rate से क्या होगा कि, कि यह जो है, हमारी जितने भी arguments है ना as an array, इसके अंदर store होंगे dollar at the rate के अंदर. तो इसके लिए क्या करते हैं, कि जब भी आप parse करना चाहते हैं, किसी भी variable को, उसके लिए सबसे पहले आप इसको declare करना होगा, इसी तरह जब भी हम कोई भी array बनाते हैं, इसमें सबसे पहले हम एक variable को declare करेंगे, then फिर हम नीचे उसकी पूरी की पूरी array design करेंगे, तो अब द अब मैं यहां पर ट्रै लिक होगी, array के elements बनाओगी, यहां पर array बनाओगी, यहां पर curly brackets यूज कर रही हूँ, curly brackets के अंदर, मैं argument जो मैंने ऊपर declare किया था, कि ताके पता हो कि यह array यहां से हमें array लेनी है, और उसके बाद argument के अंदर मैं dollar one लिख दूगी, या one लिख दूगी, ठीक है, यनि कि dollar one की जगह पर मैं argument one लिख होगी, तो इस तरह से क्या होगा, कि यह हमारा array का first जो element है, वो बन जाएगा, इसके बाद इसी तरह मैं इसको copy-paste कर लोगी तीनो variables की जगह पर, तो मैंने यहां पर total तीन errors क्रिएट करनी है, स्पेस वगरा हटा लें, अगर आप लोगों ने गलती से स्पेस वगरा लगा दिया, तो आप लोग री चेक कर लेना, स्पेस वगरा ना हो, यहां पर मैंने एक जगह पर थोड़ा सा error कि इसकी वज़ा से, तो यहां पर यह डॉलर one, इसको मैंने बूप कर लोगी, यह इस से आप अपनी एरे को डिजाइन कर लेंगे, ठीक है, पहले मैंने डॉलर के आगे वेरियेबल नहीं लिखा था, अब मैंने डॉलर के आगे एरे नमबर लिखे है, एरे one, एरे two, एरे three, और कर ली ब्रैकिट्स के अंदर लिखना है, इसको री चेक कर लें अच्छे से, कि कोई ब्रैकिट यह कर ली ब्रैकिट रह ना गई हो, यह स्पेस वगरा कहीं से, इस तरह से कोई एरर ना है, बार बार, एकी दफ़ा आप अच्छे से प्रोग्राम लिखेंगे, तो आपको बार बार एरे रिमूव करना ही करना पड़े तो चलें इस प्रोग्राम को रन करते हैं, तो यह देखें मुझे सेम रिजर्ट दिया इसने, ठीक है, अच्छा लेकिन यहां पर डिफरेंस क्या है, कि यहां पर जो मेरे पास जीरो और्गुमेंट है ना, उसमें यह हेलो.sh की वैल्यू स्टोर हुई है, और जो फर्स्ट अर्गुमेंट है, यह फर्स्ट जो नेम है, वो अर्गुमेंट वन में स्टोर हुआ, सेकिंड नेम अर्गुमेंट टू में स्टोर होगा, और थर्ड नेम अर्गुमेंट थ्री में, तो उसी तरह से तक्रीबन हमारा रिजर्ट तक्रीबन सेम है, लेकिन बस मैथेड डिफ सकते हैं ठीक है बस method different है variables को store करने का address के through भी आप store कर सकते है values direct variables के through भी store कर सकते हैं यह totally आपके अपनी choice होती कि आप किस तरह से करना चाह रहें इसको तो basically dollar at the rate का क्या काम है कि यह assign करेगा those arguments को जो के store होंगे इन variables के अंदर तो अगर आप चाहते हैं कि आपको जितने भी arguments आपके store किया वह आपको as positives show हो जाएं ठीक है बगैर आपको array design किये आप चाहते हैं कि जितने भी arguments पास किये गए वह सारे के सारे आपको show हो जाएं तो आपको जब आपने सारे show कराने हैं तो फिर तो आपको यह array लिखने की जुरूरत नहीं है आप directly भी इसकी काम कर सकते हैं इसके लिए और method है जो मैं आपको बताऊंगी यह देखें मेरे पास जो सबसे पहले एको की value show हो रही है ठीक है जिसमें मेरे पास यह hello.sh mass feature और इसके बाद मेरे पास दूसरा जो मैंने array के अंदर store कर रहे थे variables second जो मेरे पास सिर्फ name show हो रहे तीन मैंने arguments पास के थे names पास के थे नीचे से अलग से दिख रहे हैं ठीक है लेकिन इसमें difference यह है कि मेरी मेरा zeroth index है वो first name को assign हो रहे है second जो index है वो second name को assign हो रहे है यानिके 0 के उपर आपका जो first name है mass वाला वो assign हो रहा है और फिर second argument zero को mass name assign हो रहा है argument one को peter assign हो ठीक है यानिके 0 इंडेक्स पे आपकी first value जा रहे है और one first index पे आपकी second value जा रहे है और second index पे आपकी third value जा रहे है यह array के अंदर जीरो से values store होना start होती है ठीक है तो यह difference आप लोगोंने हमेशे गयाद रखने के array के अंदर थोड़ा सा one जो है इसका gap होता है वो नहीं जीरो से start होती है इसमें ना store होना variables की values तो इसके बाद हमारे पास जो हम मैं बता रही थी अगर आप लोगों को बगैर array design कि यह आप चाहते हैं कि जितने भी arguments आपके पास हों सारे के सारे आपको शो हो जाएं तो simple मैं इसको comment out कर रही जो एको मैंने अभी array बनाई थी तो simple आप एको लिखके dollar और at the rate लिखेंगे तो भी आपको यह सारे के सारे arguments शो हो जाएगे जितने भी यह तो मैंने तीन नाम लिखें अगर मैं लिखती तो सारे के सारे मुझे शो हो जाते हैं लेकिन जब अगर मैं array बना के लिखती तो तब मुझे सिरफ पहले तीन ही शो होते हैं क्योंकि मैंने array जो है वो तीन variables की बनाई थी लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपको सारे के सारे arguments जो हैं जितने भी आपने arguments पास की हैं वो सारे के सारे शो हो जाएं तो आप simple एको लिखकर dollar लिखकर add the rate लिखेंगे आपको सारे के सारे arguments शो हो जाएंगे फिर अग में जो जितने भी arguments पास हुएं उनका number लिखकर आ जाएगा मैं इसको run कर तो यह देखें आखिर मुझे तीन लिखावा नजर आ गया इसका मतलब है कि यहां पर मैंने तीन arguments पास की है और उसका number मुझे नीचे लिखकर आ गया तो इस तरीके से हम लोग arguments को पास करते हैं किस इसी भी script के अंदर फिर अगला हमारा जो concept है वो है if else की condition का if else की condition किस तरह से use की जाती है कहां use की जाती है इसको थोड़ा सा आज हम समझेंगे थोड़ा सा वैसे आपको खुद भी पता होगा idea होगा if else की condition वैसे basically क्यों use होती है if statement जो है use की जाती है किसी भी condition को evaluate करने के ल statement execute होगी अगर if की condition true नहीं है तो then की statement भी execute नहीं होगी तो चले मैं यहाँ पर एक program लिखती हूँ if कि statement को use करते हुए example आपको करके दिखाती हूँ था कि आपको idea हो किस तरह से यह use होगी तो basically यहां पर मैं क्या करते हूँ कि एक variable declare कर रहे है काउंट का उसके अंदर value store कर रहे हूँ 10 count के अंदर मैं 10 value store कर रहे हूँ count is equal to 10 अब मैं यह condition लगा रही हूँ कि if dollar count यह नहीं कि यह जो variable मैंने उ consulting आपको यहां पर declare कि था उसको मैं यहां पर use कर रहे हूँ कि count के अंदर जो भी value है उस variable को मैं यहाँ पर use कर रही हूँ तो मैं यहाँ पर equality का देखिए यहाँ पर नीचे ना उसका बन के आगे कि आप वही वाला variable यूज करें जो भी अभी आपने डेक्लियर किये तो आप इसको भी क्लिक कर सकते हैं blue वाले को या directly आप इसे भी क्लिक कर सकते हैं obviously यह उसी variable को लेगा जो मैंने अभी वी डेक्लियर किये तो तो इस तरीके से अब मैं count के उपर एक condition लगाना चाहा रही हूँ कोई भी condition आप लगा सकते हैं हमारे पस डिफरेंट टाइप की condition होती है यह देखे मैंने equality की condition लगाई है कि count जो है वह is equal to 10 ठीक है अगर count की value 10 के equal है तो मुझे यह क्या कर दे program run हो तो मुझे condition is true लिखके आ जाए ठीक है तो यह echo कर दे condition is true तो यहाँ पर देखे हैं मेरा program run हुआ है और condition is true लिखकर आगे नीचे साइट यह जो मेरा terminal है उसमें मैंने यहाँ run करके देखे है तो मिरे पास यह output है उसमें यह मेरे show हो गया condition को पहले verify किया है इसके बाद उसने result में लिखकर मुझे दे दिया है कि condition जो है वो true है अगर मैं कोई ऐसी condition यहाँ पर लगा देती हूँ जो के true ना हो क्योंकि अगर यह program run होता है तो यह condition true हो है और जब condition true होगी तो इसका जो result है वो मुझे क्या मिलेगा condition is true तो यह देखे echo होकर आगे मेरे पास नीचे जैसे program run हो है नीचे मेरे पास output में लिखकर आगे condition is true क्योंकि अब मेरे पास count के अंदर value है 10 की यहाँ पर मैं greater than का condition लगा रही हूंकि 10 is greater than 9 तो obviously 10 is greater than 9 यह भी condition true है इसलिए मेरे पास result है output है उसमे condition is true लिखकर आ जाएगा ठीक है इस तरह से मेरे पास हम जो है if else की conditions को execute करते हैं यूज करते हैं अपने linux की shell scripting के अंदर अच्छा आप greater than के अंदर हम greater than की जगा पर आप sign भी use कर सकते हैं मैंने minus gt लिखा था तब भी मैंने यही use किया था तब भी मेरा answer जो है वो तक्रीबन same ही आया था तो यहाँ पर totally आपके उपर depend करते है कि आप कौन सी condition लगाना चाह रहे हैं अगर condition true होगी तो आपके पास output में eco होकर आ जाएगा कि condition is true अगर condition true नहीं है तो हमारे पास output में कुछ भी नहीं आएगा थीक है यानि कि अगर हमारी condition true नहीं है तो हमारे पास output में कुछ भी नहीं लिखा वाएगा अगर आपके पास output में कुछ नहीं लिखा वारा इसका मतलब है कि condition is not true थीक है अगर यह लगाने पड़ेंगी डिपल स्केर ब्रैकेट लगाने पड़ेंगी और अधर्वाइस आप से इंपल माइनस जी टी लिखेंगे तो वह भी साइन है ग्रेटर दैन की कंडिशन के लिए ही यूज होता है तो यह आपने थोड़ा सा बस ख्याल रखना है जब आपने इन कंड जो है उसके अंदर हमारे पास value पड़ यह 10 और यह 9 के equal तो नहीं है लेकिन less है greater है ठीक है तो अगर इन में से एक भी condition true होगी तो हमारे पास जो result है वो यही आएगा के eco करके देदेगा वो हमें के condition is true अब अगर मैं यहां पर थोई सी और conditions चेंज करकर के actually मैं थोड़ा सा ना आपको example बता रही हूं different conditions लगा के कि आप किस तरह से अपने program के अंदर conditions change कर सकते हैं different conditions apply कर सकते हैं use कर सकते हैं तो अगर आप चाहते हैं कि आपके पास कोई ऐसी condition हो कि जब आपके condition true ना हो तो दूसरी condition जो है हमें भो इसके अच्शा मैं variable change कर रहीं variable का नाम चैंज कर रही हूं word का variable मैं यहाँ पर रख रहूँ है ठीक है और इसके अंदर मैं लिक रही हूं ABC ठीक है अब यहां पर ना उसक्रो यूज करूब की के टाइम पर ना तो देखें मैंने इपर पहले वेरियबल चेंज किया वर्ड का वेरियबल मैंने लगाए उसके इंदर मैंने वैल्यू के स्टोर की एबी सी की अब मैं यहां पर वर्ड के वेरियबल को ही यूज कर रही हूं और उसको कहरे हूं कि is equal to is equal to ABC अब ऐम्हार k 되면 पेसले का पनेंडो दाले के सब्सक्राइब दूखओ रोगा जो मेरे पास राइनीच के ढाले क्षण ए लिए अपने आधा के आपने बास्त işi तो मुंहों पहल साक ये माइजा कर दिया Jim लेकिन अब मैं यहां पर a, b, double c या triple c जब लगाओंगी तो obviously क्योंकि यह जो a, b, c है यह word जो variable है इसके equal नहीं है तो क्योंकि यह equal नहीं है तो इसको applicable नहीं होना चाहिए हमें dollar के sign लगाना भूल गए थी यह पहले बताया था तो यहां पर मैं डबल c लिख रही हूँ अब यहां पर देखें a, b, c जो है उपर वाल स्ट्रिंग, नीचे वाल स्ट्रिंग के equal नहीं है तो अब मैं जब program को run करूंगी तो हमारे पास hopefully result यह आना चाहिए कि यह equal नहीं होनी चाहिए हमारे पास ठीक है कि यह आना चाहिए है यह देखें असल में यह ना स्पेस का बड़ा मसला होता है यह जब आप एकवेल के साइन हो गए या फिर यह कंपेरिटिव ओपरेटर जो हैं इनके आपने इनके आगे पिछ आपने स्पेस लगानी होती है तो वरना यह प्रोग्राम जो है इनको डिटेक्ट में करता सही तरी को रिमूव किये तो मिरे पास रिजल्ट आगे है जैसी मैंने इनके फाइल की है तो मेरे पास जो आउटपुट थी उसमें कुछ भी नहीं आया इंए कि क्टिशन की नहीं थी इस वजह से मुझे यह साइन नहीं दिया गए कि कंडिशन इस ज्पार से मैंने रन किया की कंडिशन में हम कंडिशन को डिफरेंट कंडिशन लगा सकते हैं अपनी मर्जी की कोई भी पहले मैंने आपको इंटीजर की वैल्यू स्टोर करके उसकी कंडिशन लगानी सिखाई थी अब मैंने स्ट्रिंग को स्टोर करके इसकी कंडिशन लगानी सिखाई आपको ठीक है इ तो इस तरह से यह जो हमारे पास इफ एल्स की कंडिशन है यह बहुत important concept होता है अगर आपको कंडिशन लगाने आ जाएं तो आप बहुत सारी चीज़ें जो है apply कर सकते हैं easily तो अगर आपको यह conditions आ जाएं easily apply करने तो बहुत सारे programs में आप इनको use कर सकते हैं बस पर यह मैं different examples खुद करकर के आपको दिखा रही हूं कि किस तरह से आप इसको change करकर के conditions को आप use कर सकते हैं इनको यह not equal to operator है जो कि मैं अब use कर रही हूं not equal to की not equality की condition लगाई हुए अब देखें word के अंदर ABC store है ABC जो है वो ABC C के equal नहीं है जो के true condition है तो इसलिए जैसे मैं इस program को run करती हूं मेरे पास output में condition is true लेकर आ जाता है तो जैसे और अगर AB अगर यह दोनों conditions एक दूसरे के equal नहीं है तो ही हमें result मिलेगा A और D जो है अब मैंने word के अंदर value store कराई है वो A है और नीचे जो मैंने condition लगाई है वो less than की condition लगाई है और उसका comparison कर रही हूं B के साथ तो क्योंके B और A के साथ कोई comparison बनता ही नहीं है इसके यह कोई value नहीं है A और B यानि के string को हम सिर्फ compare कर सकते हैं उसको greater than और less than का नहीं कर सकते हैं तो इसलिए देखें नीचे मेरे पास error की जो type है वो भी different है यहां पर लिखावा आगे कि B no file or director exists ठीक है तो greater than or less than की जो condition है या यह जो operator है यह हम सिर्फ integers के case में use करते हैं string के case में greater than or less than की sign operator है इसको हम use नहीं कर सकते हमारे पास इस तरह का error भीरा आजाएगा तो अगर हम लोगा है तो अगर हम लोगा है ठीक है तो ए जो है वो less होगा भी से लेकिन इस condition के साथ greater than or less than की sign जो करते हैं curly brackets के लिए जो हम लोगों मैंने यहां पर curly brackets यूज की और इसके बाद मैंने यहां पर apply किया तो यह देखे मेरे पास condition is true की जो output है वो मेरे पास out show हो गई है क्यूंके ए जो है वो less than b है इसलिए मेरे पास condition true हो गई है a पहले आता है b से इसलिए इसको less की category में डाल रहा है तो इसी तरह से हमारे पास और भी बहुत सारी conditions हैं जो के हम use कर सकते हैं आप यहां पर देखें कि मेरे पास हम Google पर जाके comparison operators in Linux या shell scripting लिखकर आप Google पर यह लिखेंगे तो ठाके आपकी practice अच्छी से हो जाए कर अगर आपको पेपर में कोई इस तरह की condition apply करनी पड़ जाए तो आपको उसका तरीका आता हो use करने का अगर आपकी practice हो भी तो आप easily किसी भी की तरह की condition को use कर सकते हैं पेपर के अंदर लेकिन अगर आपको तरीका नहीं आता तो फिर आपको condition use करना नहीं आएगी condition को apply करना नहीं आएगा पेपर में तो इसलिए ये सारी आपके पर देखे different operators हैं साथ में उनका scenario भी लिखावा है कि कौन से operator को किस तरह से आप use कर सकते हैं compare लिए कौन सी चीज़ें आप condition के अंदर use कर सकते हैं if else की इस तरीके से आप इस सारे के सारी use कर सकते हैं तो इनकी कोशिश करें बहुत ज्यादा practice करे so that कि आप आगे भी इनको use कर सके यह पिछला हम लोगों ने देखा था comparing numbers and integers यहां यह हमारे पास comparing integers arithmetic expression like job greater than or less than के science यूज करते है not equal to equal to के science यह यूज करना सिखा रहे हैं यहां पर हमके किस तरह से यूज करना है like curly brackets या square brackets या double brackets ये course वगरा use करने होते हैं तो वो आप ने बस यहां से देख लेना dollar का sign यह सारी चीज़े हैं इनका कुछ syntax होता है जिसको आपको follow करना पदता है अगर आप इनको use करना चाहते है तो otherwise यह आपको error देगा तो अगर आप यह direct operators यूज करना चाहते हैं तो इसके लिए फिर आप यह देखे हम different हमारे पास इसका syntax होते हैं जो आपको follow करना पदता है तो बस इसी तरह से हम लोगों ने यह सारा देखना अच्छे से और इसकी practice करनी है ताके हम लोगों को यह अच्छे से आ आज है अच्छा अब अगर हम लोगों ने यह तो हमने देखी if की condition if else की condition अब हम देखते हैं else if की condition ठीक है जिस तरह से if की condition true होती है तो हमारे पास then में output आ जाता है अगर वो condition true हो तो then हमारे पास वो वाली आउटपुट शो हो जाते है अगर वो वाली condition true ना हो तो फिर हम चाहते हैं कि हमारे पास कुछ इस तरह की output हो different output हो तो वो हम else में डाल रहे हैं तो अगर हमारी condition true है, तो then जो भी result है वह हमें show हो जाए, लेकिन अगर हमारी condition true नहीं है, तो else की condition है, वो हमारी true हो जाए, जैसे यहां पर मैंने else के बाद लेए condition is false, तो यहां पर मैंने if i के साथ, यह जो if else की condition है, इसको end किये, तो यह देखें यहां पर मैंने equality का operator यूज़ की है कि e obviously b के equal नहीं है तो यह condition true नहीं है अगर यह condition true नहीं हो तो अब हमारे पास then की जिगा else की जो condition मैंने eco में लिखी है कि condition is false यह हमारे पास show होना चाहिए तो यह error होते हैं कुछ programs में देख लिया करें पहले यह मेरे भी आ रहे थे file save करना होती है यह देखें तो अब देखें यह जो मैंने changes की थी अब वो इसमें show हो रही है क्योंके a is not equal to b जो के condition true नहीं है तो इसलिए मारे पास else फाली condition जो है आउट्पुट में show होगी condition is false अब हम लोगों ने तीसरी जो चीज़ देखनी है ना वो है else if की condition यह तो if else की condition हम लोगों ने देख ली अब else if की condition क्या होती है कि उसमें हमारे पास 3 conditions लगती है कि अगर यह condition true है तो यह answer कर दें अगर यह condition true नहीं है तो फिर एक और condition लगती है उसको चेक करें और अगर फिर वो condition भी true नहीं है then हमारे पास result हो यनि कि दो conditions को चेक करना होता है हमने तो हम else if की condition लगाते हैं इसको e, l, i, f से हम लोग यहां पर denote कर रहे हैं और इस तरह कि हम 6 conditions भी लगा सकते है else if को use करते हुए यनि कि if this condition is true else if this condition is true if this condition is true तो आपको then का result मिल जाता है अगर वो condition true नहीं हो तो फिर अगली condition चेक हो जाती है अगर वो भी true नहीं हो तो फिर उस से अगली फिर वो भी true नहीं हो तो उस से अगली इस तरह से हम 6 के 10 conditions भी लगा सकते हैं else if को use करते वे तो else if की condition के बाद अब मैंने यहाँ पर अर्रेड़ी एक condition रखी वी है तो else if के बाद मैं यहाँ पर एक ओर condition put करूंगी यह देखें यहाँ से मैं यह condition copy कर रही हूँ अच्छा यहाँ पर कुछ brackets का error था syntax error था तो मुझे वो error दे रहा है मैंने वो remove किया और इसके बाद दुबारा से मैंने इसको run कराया तो अब देखें मेरे पस किस तरह का result आता है इसको file को save जरूर किया करें बाद वकात आप जो changes करते हैं वो terminal तक पहुंचती नहीं है अब देखें यहाँ पर लिखा हूँ आगे condition जो मैंने अभी recently add की है वो true हुई है उसको evaluate की है वो true हुई है और इसके बाद उसका result मुझे यहाँ पर बिल गया इस तरीके से हम if की else if की और different type की conditions जो है वो अपनी प्रोग्राम के अंदर यूज कर सकते हैं उसको apply कर सकते हैं आप लोग भी इस तरह different जो conditions और उनको use करें और apply करें